हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी चैनल beautymeseema में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा साबुन जो आपके चेहरे का रंग बहुत ही बढ़ा देगा, चेहरे को akarshit banadega और चेहरे को इतना कोमल और soft और smooth बना देगा कि मैं आपको बता नहीं सकती। और इस साबुन को बनाना बहुत ही आसान है, तो आइए जानते हैं कि आप इस साबुन को अपने घर पे कैसे बना सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए जो पहला इंग्रेडिएंट हमें चाहिए वो है ग्लिसरीन सोप। आप कोई भी माइल्ड सोप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं पियर्स ग्लिसरीन सोप यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ग्लिसरीन सारे skin टाइप लोगों को सूट करता है। तो इस साबुन को आप कद्दूकस कर दीजिए इस तरह से। तो ये मैंने आधा साबुन कद्दूकस कर दिया है। अब इसको मैं एक बाउल में निकाल के रख दूंगी। उसके बाद आप एक मिक्सर लीजिए, उसमें आप रोज़ पेटल्स जो कि गुलाब की पंखुड़ियों को डालिए। रोज़ में विटामिन सी होता है जो आपकी skin को fair और एजलेस बनाता है। उसके अलावा जो क्लींजिंग, टोनिंग, एस्ट्रोजन और मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ होता है वो आपकी skin को soft और smooth बनाता है। उसके बाद मैं सात से आठ आलमंड्स जो कि बादाम डालूंगी। आलमंड्स आपकी skin को एक्सफोलिएट करता है और skin को soft और ब्राइट बनाता है। तो इन सारी चीज़ों को पहले मैं ग्राइंड कर दूंगी। तो इस आलमंड और रोज़ के पेस्ट को मैं एक बाउल में निकाल दूंगी। तो आप सोप को मेल्ट करने के लिए डबल बॉयलर या आप इसे माइक्रोवेव भी कर सकते हैं चार से पाँच सेकंड तक। तो इस सोप को मैं मेल्ट कर लूँगी। तो ये मेरा सोप मेल्ट हो चुका है। अब इसमें जल्दी जल्दी से मैं आलमंड और रोज़ का पेस्ट डालूंगी। तो मैं ये आसपास तीन टीस्पून आलमंड और रोज़ का पेस्ट मिला रही हूँ। उसके बाद मैं तीन से चार बूंद रोज़ एसेंशियल ऑयल डालूंगी। ये बहुत अच्छी खुशबू देता है और skin को टोन, मॉइस्चराइज भी करता है। उसके बाद मैं टू टीस्पून आलमंड ऑयल जो कि बादाम का तेल डालूंगी और आखिरी में मैं शहद डालूंगी। ये एक सुपर नरिशिंग और हाइड्रेटिंग इंग्रेडिएंट है। ये एंटी एक्नी, एंटी एजिंग और skin रिपेयरिंग बेनिफिट्स आपको देता है। तो आप देख सकते हैं थोड़ी थिक हो गई है, तो आप इसे फिर से डबल बॉयलर में रख दीजिए। तो ये पूरी तरह से अभी मेल्ट हो चुकी है। आप कोई भी एक प्लास्टिक कंटेनर या आपके जो भी डिज़ायर्ड सोप मोल्ड्स हैं उनमें आप डाल सकते हैं। तो आप इसको रख दीजिए फ्रीज़ में पंद्रह मिनट के लिए, तो ये पूरी तरह से जम जाएगा। तो ये आपका सोप रेडी है। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है, कितना टेम्पटिंग लग रहा है और skin के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस सोप को मैं लगा के भी दिखाऊंगी तो आपको पता चल जाएगा कि ये कितना अच्छा रिजल्ट देता है। तो मैं इसको अपने राइट हैंड में डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगी। तो देखिए ये कितना क्रीमी है, मैं बता नहीं सकती। ये skin को बहुत soft और smooth बनाता है। जो आलमंड्स इनमें मौजूद है ये आपकी skin को एक्सफोलिएट करता है, skin को टोन करता है। तो अब इस हाथ को मैं ठंडे पानी से धो दूंगी।
तो मैं आपको लाइव रिज़ल्ट दिखा रही हूँ। देखिए, अगर आप मेरे दोनों हाथों को कंपेयर करेंगे तो देख सकते हैं कि ये वाली जो हाथ है बहुत ज़्यादा गोरी और nikhri लग रही है। देखिए, इस साबुन को लगाने से आपकी skin ड्राई भी नहीं होती, आपके skin की जो pH बैलेंस को ये डिस्टर्ब नहीं करता, इसे मेंटेन करता है, आपके skin को बहुत ही soft और सपल रखता है। तो आप इसको आप ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिए, मुझे यकीन है आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और इसे एक बार लगाने से आपको मन करेगा कि आप इसे बार बार लगाएं। और सबसे अच्छी बात है कि ये आपके skin में एक instant fairness, एक इंस्टेंट चमक देता है। तो आप इसको अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ आपका रिज़ल्ट शेयर कीजिए। तब तक के लिए take care and bye bye.